Hey guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Abhidev and last year मैंने एक FUEL Credit Cards के ऊपर video बनाई थी, लाइक 2023 में आपके लिए best fuel credit card कौन सा है, एंड उस video पर आप सभी ने मुझे बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया था। सो, मैं 2024 के लिए भी एक FUEL Credit Card के video बना रहा हूँ। इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं तीन एक ऐसे credit cards जो फ्यूल की कैटेगरी में बेस्ट है। आपको इस video में मल्टीपल पेट्रोल पंप्स के वेरिएंट मिल जाएंगे। लाइक एक क्रेडिट कार्ड मैंने इसमें ऐसा डिस्कस करा है जो HPCL के पेट्रोल पंप पर चलता है, एक BPCL और एक इंडियन ऑयल। आपके घर के नियरेस्ट जो भी पेट्रोल पंप है आप वहां पर इजीली ट्रांजेक्शन कर पाएंगे इन credit cards के through. So guys, video start करते हैं एंड आगे बढ़ने के पहले video को लाइक जरूर कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। So yeah let's start the video. Fuel credit card के video में सबसे पहले क्रेडिट कार्ड के बारे में बात करते हैं जिसका नाम है IDFC HPCL First Power Plus credit card. ये क्रेडिट कार्ड अभी रिसेंटली मार्केट में लॉन्च हुआ है एंड इसमें काफी अच्छे बेनिफिट्स ये प्रोवाइड कर रहा है as compare to other fuel credit cards. सबसे पहले इसकी ज्वाइनिंग फीस और एनुअल फीस के बारे में बात करते हैं। दोनों ही four ninety nine rupees plus GST है, जहां पर अगर आप फाइव हंड्रेड रुपीज से ज्यादा का फ्यूल ट्रांजेक्शन करते हैं अपना पहला, उस पर आपको up to five hundred rupees cashback मिल जाता है। इससे एक तरीके से आपकी ज्वाइनिंग फीस जीरो ही हो जाती है यहाँ पर। ये इसके कुछ welcome benefits है। अगर हम इस क्रेडिट कार्ड के रुपए वेरिएंट के बारे में बात करें तो रुपए वेरिएंट के थ्रू आप यूपीआई ट्रांजेक्शन्स भी कर सकते हैं। आपको सिंपली अपने कोई भी यूपीआई ऐप पर इसको रजिस्टर करना है एंड अपने आप daily day to day transactions में इस क्रेडिट कार्ड को यूज कर पाएंगे। अगर हम इस क्रेडिट कार्ड के रिवॉर्ड्स और बेनिफिट्स की बात करें तो आपको यहाँ पर 25% ऑफ अप टू हंड्रेड रुपीज मिल जाता है आपके मूवी के ट्रांजेक्शन्स पर अगर आप पेटीएम के ऐप से उसको बुक करते हैं तो। अगर आप स्विगी को यूज करके अपना खाना ऑर्डर करते हैं फाइव हंड्रेड रुपीज से ऊपर का, then उस पर आपको डायरेक्टली वन फिफ्टी रुपीज ऑफ मिल जाता है। मूवी के लिए जो आपको ऑफ मिलेगा ये मंथ में आप एक ही बार यूज कर पाएंगे एंड स्विगी का ऐसा कुछ नंबर ऑफ ट्रांजेक्शन्स नहीं है, आप इसको मल्टीपल टाइम्स यूज कर पाएंगे स्विगी के ऐप पर। अगर हम इस क्रेडिट कार्ड के रिवॉर्ड रेट के बारे में बात करें तो जो भी आप अपना फ्यूल ट्रांजेक्शन करेंगे HPCL के पेट्रोल पंप पर, वहां पर आपको थर्टी टाइम्स रिवॉर्ड पॉइंट मिल जाएंगे, जिसमें एक महीने में आपको ट्वेंटी फोर हंड्रेड रिवॉर्ड पॉइंट्स मिल सकते हैं, जिसकी वैल्यू होती है सिक्स हंड्रेड रुपीज। सो एक बिलिंग साइकिल पर आप ट्वेंटी फोर हंड्रेड रिवॉर्ड पॉइंट्स को ही अर्न कर पाएंगे एंड then after उसको आप रिडीम कर सकते हैं। बाकी आपके जो भी ग्रोसरी या फिर यूटिलिटी के ट्रांजेक्शन होंगे उस पर आपको फाइव परसेंट का रिवॉर्ड रेट मिल जाएगा एंड बाकी के सारे रिटेल ट्रांजेक्शन्स पर आपको थ्री टाइम्स रिवॉर्ड रेट मिल जाएगा। सो, इसको अगर नॉर्मल लैंग्वेज में हम समझे, वन फिफ्टी रुपीज का आपका जो भी फ्यूल ट्रांजेक्शन होगा उस पर आपको थर्टी रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलेंगे। आपका जो भी ग्रोसरी या फिर यूटिलिटी ट्रांजेक्शन होगा उस पर आपको साढ़े सात रिवॉर्ड पॉइंट मिलेंगे वन फिफ्टी रुपीज के ट्रांजेक्शन पर।
एंड बाकी आपके जो भी रिटेल ट्रांजेक्शन होंगे उस पर आपको तीन रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलेंगे हर वन फिफ्टी रुपीज के ट्रांजेक्शन पर। यहाँ पर आपकी वन रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू होती है ट्वेंटी फाइव पैसा। इस क्रेडिट कार्ड की अगर हम बेस्ट चीज के बारे में बात करें तो वो है डोमेस्टिक लाउंज एक्सेस। इस क्रेडिट कार्ड पर आपको हर एक क्वार्टर में एक डोमेस्टिक लाउंज एक्सेस मिलेगा, जिसमें आपकी मिनिमम मंथली स्पेंड ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज होनी चाहिए। आपको हर महीने ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज से ऊपर का ट्रांजेक्शन करना है इस डोमेस्टिक लाउंज एक्सेस को अवेल करने के लिए। इस क्रेडिट कार्ड में आपको रोड साइड असिस्टेंस भी देखने को मिल जाता है, जिसकी वैल्यू होती है थर्टीन हंड्रेड नाइनटी नाइन रुपीज, जो कि आप साल में चार बार अवेल कर सकते हैं। इसमें आपको पर्सनल एक्सीडेंटल कवर भी मिल जाता है दो लाख रुपए तक का। आईडीएफसी बैंक में इससे सिमिलर एक और क्रेडिट कार्ड आता है, जिसकी फीस होती है वन नाइनटी नाइन रुपीज, बट ये वाला वेरिएंट डेफिनेटली उससे बेटर है। एंड आपकी जो four ninety nine rupees plus GST जो भी आपकी फीस होती है वो एक तरीके से जीरो ही हो जाती है, क्योंकि ये वेलकम बेनिफिट में आपको अप टू फाइव हंड्रेड रुपीज तक का कैशबैक दे देते हैं। अगर आप ईयरली डेढ़ लाख रुपए से ऊपर का ट्रांजेक्शन करते हैं तो आपके रिन्यूअल फीस भी यहाँ पर वेव ऑफ हो जाती है। ये क्रेडिट कार्ड के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फुलफिल करने के लिए आपकी एज मिनिमम 21 ईयर्स होनी चाहिए एंड आपकी एनुअल इनकम के बारे में बात करें तो वो तीन लाख रुपए से ऊपर की होनी चाहिए। देन आप इसके लिए सिंपली अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट क्रेडिट कार्ड की तरफ बढ़ते हैं, जो है Indian Oil Axis Bank RuPay credit card. इस क्रेडिट कार्ड की ज्वाइनिंग फीस और एनुअल फीस फाइव हंड्रेड रुपीज प्लस जीएसटी है। इसमें एज सच आपको वेलकम बेनिफिट कुछ ज्यादा नहीं देखने को मिलता है। अगर आप तीस दिनों के अंदर कोई भी फ्यूल ट्रांजेक्शन कराते हैं तो उसमें आपको हंड्रेड परसेंट कैशबैक मिल जाता है अप टू टू फिफ्टी रुपीज का। एंड इसको अगर हम आईडीएफसी बैंक से कंपेयर करें तो वहां पर आपको अप टू फाइव हंड्रेड रुपीज का कैशबैक मिल रहा था। इसके रिवॉर्ड्स और बेनिफिट के बारे में बात करें तो आपको यहाँ पर टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाता है आपके बुक माई शो के मूवी के ट्रांजेक्शन्स पर। इंडियन ऑयल के लिए ज्यादा बैंक्स क्रेडिट कार्ड नहीं इश्यू कर रहे हैं। एक एचडीएफसी बैंक का क्रेडिट कार्ड आता है इंडियन ऑयल का, एंड सेकंड ये एक्सिस का है। जो एचडीएफसी बैंक का आता है उसमें तो आपको ज्वाइनिंग फीस और एनुअल फीस पे कुछ भी वेव ऑफ नहीं मिलता है, लाइक उसमें आपको कुछ भी वेलकम बेनिफिट नहीं देखने को मिलता है। ये क्रेडिट कार्ड डेफिनेटली उससे बेटर है क्योंकि यहाँ पर आपको अप टू टू फिफ्टी रुपीज का ये कैशबैक दे रहे हैं। अगर हम इस क्रेडिट कार्ड के रिवॉर्ड पॉइंट्स के बारे में बात करें तो आपको यहाँ पर ट्वेंटी रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलते हैं पर हंड्रेड रुपीज के आपके फ्यूल के ट्रांजेक्शन पर, फाइव रिवॉर्ड पॉइंट्स आपकी बाकी ऑनलाइन शॉपिंग पर एंड एक रिवॉर्ड पॉइंट बाकी सारे आपके रिटेल ट्रांजेक्शन्स पर। बाकी इसमें आपको कोई भी insurance benefits, travel benefits like domestic lounge access हो गया या फिर रेलवे का लाउंज एक्सेस हो गया, ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिलता है। मेरे अकॉर्डिंग अगर आपके घर के आसपास और कोई पेट्रोल पंप है like other than Indian Oil, then आपको इस क्रेडिट कार्ड को नहीं लेना चाहिए क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत ही कम बेनिफिट्स देखने को मिलेंगे। इससे बेटर ऑप्शंस अवेलेबल है मार्केट में। अब नेक्स्ट क्रेडिट कार्ड की तरफ बढ़ते हैं जो है BPCL SBI card Octane. ये क्रेडिट कार्ड इस कैटेगरी में सबसे ज्यादा ज्वाइनिंग फीस और एनुअल फीस के साथ आता है। ऑल्दो इससे एक डाउनग्रेडेड वेरिएंट भी है बीपीसीएल का एसबीआई क्रेडिट कार्ड में, बट ये उससे काफ़ी ज़्यादा बेटर बेनिफिट्स के साथ आता है। अगर हम इस क्रेडिट कार्ड के रिवॉर्ड रेट देखें या फिर बेनिफिट्स देखें तो वो इसके डाउनग्रेडेड वेरिएंट को काफ़ी सारी चीज़ों में बीट करता है। अगर हम इसकी ज्वाइनिंग फीस और एनुअल फीस के बारे में बात करें तो वो है fourteen hundred ninety nine rupees plus GST and ये लोग एज अ वेलकम बेनिफिट आपको सिक्स थाउजेंड रिवॉर्ड पॉइंट्स देते हैं, जिसकी वैल्यू फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज होती है। सो, एक तरीके से आपकी ज्वाइनिंग फीस यहाँ पर जीरो हो जाती है। अगर आपको रेनुअल फीस वेव ऑफ करानी है आपकी, तो आपको ईयरली दो लाख रुपए से ऊपर का ट्रांजेक्शन करना पड़ेगा, जिससे आपकी ईयरली फीस वेव ऑफ हो जाएगी। अगर हम इसके रिवॉर्ड्स और बेनिफिट्स की बात करें तो आपको यहाँ पर टेन टाइम रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलते हैं आपके मूवी और डाइनिंग के ट्रांजेक्शन पर। एंड अगर आपके फ्यूल ट्रांजेक्शन्स की बात करें तो यहाँ पर आपको 25 टाइम्स रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलते हैं पर हंड्रेड रुपीज के ट्रांजेक्शन पर, जो है 6.25% का रिवॉर्ड रेट। ये बेस्ट है FUEL Credit Cards की कैटेगरी में। बाकी आपको 10 रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलते हैं आपके ग्रोसरी और यूटिलिटीज के ट्रांजेक्शन पर एंड एक रिवॉर्ड पॉइंट मिलता है बाकी सभी ट्रांजेक्शन पर। सो, आपको 25 रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलते हैं पर हंड्रेड रुपी के आपके फ्यूल ट्रांजेक्शन पर, 10 रिवॉर्ड पॉइंट्स आपको मिलते हैं पर हंड्रेड रुपी के आपके मूवी या फिर डाइनिंग के ट्रांजेक्शन पर, 10 रिवॉर्ड पॉइंट्स आपके यूटिलिटी और ग्रोसरीज के ट्रांजेक्शन पर भी मिलते हैं एंड एक रिवॉर्ड पॉइंट आपके सभी अदर ट्रांजेक्शन्स पर आपको मिलते हैं। ये सभी जो मैंने आपको रिवॉर्ड पॉइंट्स अभी बताए, ये पर हंड्रेड रुपीज के ट्रांजेक्शन पर आपको मिलेंगे। यहाँ पर आपको जो रिवॉर्ड रिडेम्पशन होता है उसमें फोर रिवॉर्ड पॉइंट्स की वैल्यू वन रुपीज होती है। इतने अच्छे रिवॉर्ड रेट के साथ यहाँ पर आपको डोमेस्टिक लाउंज एक्सेस भी मिल जाता है। एक साल में आपको चार डोमेस्टिक लाउंज एक्सेस यहाँ पर मिल जाते हैं, जिसके लिए आपको एज सच कुछ मिनिमम ट्रांजेक्शन नहीं करना है। जैसे कि हमने देखा था आईडीएफसी बैंक में आपको मिनिमम मंथली ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज का ट्रांजेक्शन करना पड़ेगा डोमेस्टिक लाउंज एक्सेस को अवेल करने के लिए, बट यहाँ पर आपको एज सच कुछ भी ट्रांजेक्शन नहीं करना है। सिंपली आपको यहाँ पर फोर डोमेस्टिक लाउंज एक्सेस मिल जाते हैं। अगर आप साल में तीन लाख रुपए से ऊपर का ट्रांजेक्शन करते हैं तो यहाँ पर आपको गिफ्ट वाउचर्स भी मिलते हैं, जिसकी वैल्यू होती है टू थाउजेंड रुपीज। एंड ये आप बाटा के स्टोर पर, हश पपीज के स्टोर पर, आदित्य बिरला लाइफस्टाइल के स्टोर पर, इन सभी में से कहीं पर भी आप इसको अवेल कर पाएंगे। एंड एट लास्ट अगर आपके साथ कुछ भी इस क्रेडिट कार्ड के थ्रू फ्रॉड हो जाता है देन आपको वन लाख रुपीज तक का कवर भी मिलता है यहाँ पर। आई डोंट थिंक सो इस क्रेडिट कार्ड में ऐसे कुछ भी कॉन्स है। मेरे अकॉर्डिंग ये बेस्ट क्रेडिट कार्ड है FUEL Credit Card की कैटेगरी में। आई एम श्योर हर जगह पे बीपीसीएल का पेट्रोल पंप होता है, सो आप अपने अकॉर्डिंग आपके लिए जो भी कन्वीनियंट है उसके अकॉर्डिंग अपना क्रेडिट कार्ड चूज कर सकते हैं। एंड गाइस प्लीज अगर आप क्रेडिट कार्ड ले रहे हैं तो उसको केयरफुली यूज कीजिए। आपका जितना भी अमाउंट उसमें आ रहा है आपको उतना पे करना है। अपना हमेशा बिल चेक करना है, लाइक उसमें कुछ एक्स्ट्रा इंटरेस्ट तो नहीं हो रहा है। सो, मेरे अकॉर्डिंग मैंने आपको बेस्ट क्रेडिट कार्ड यहाँ पर बताए हैं फ्यूल ट्रांजेक्शन्स की कैटेगरी में। आपको अगर ये वीडियो यूजफुल लगी हो देन डेफिनेटली इस वीडियो को लाइक जरूर करना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। See you guys in the next video.